हेलो एवरीवन, तो आज मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए एक इंटरेस्टिंग स्टोरी। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो स्टोरी है ये किसके बारे में है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसका टाइटल है the Arab and the camel, यानी कि ये जो स्टोरी है अरब डेजर्ट की और एक Camel की। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका टाइटल है the Arab and the camel. तो ये जो स्टोरी है अरब में रहने वाले एक व्यक्ति और उसके Camel की है। Camel यानी कि ऊँट की है। तो जैसे कि पिक्चर में देख सकते हैं ये एक अरबी मैन है जो कि अरब में रहता है और ये ऊँट है। तो यहाँ पर जो है हम इसकी स्टोरी पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी में जो है बहुत से नए वर्ड्स हैं जो आप सीखेंगे और आप ये भी सीखेंगे कि किस तरीके से हम इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ते हैं। तो स्टोरी को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। तो शुरू करते हैं। A man was once about to set out for a long journey across the Arabian desert. A man एक व्यक्ति, was था, once एक बार यानी कि एक बार की बात है, एक व्यक्ति about to वाला था। About to का यहाँ मीनिंग होता है वाला, to set out यानी कि जाने वाला, set out यानी कि निकलना। तो यहाँ पर जो है इसका मीनिंग है निकलना या फिर जाना। फॉर अ के लिए, लॉन्ग जर्नी एक लंबी यात्रा, एक लॉन्ग जर्नी यानी कि लंबी यात्रा के लिए जाने वाला था। अक्रॉस द, अक्रॉस, अक्रॉस का मीनिंग होता है आर पार या फिर आगे। तो यहाँ पर इसका मीनिंग है आगे। The Arabian desert, Arabian desert यानी कि रेगिस्तान। एक बार एक व्यक्ति जो है अरेबियन डेजर्ट की एक लंबी यात्रा पर जाने वाला था। Before leaving he spent quite some time preparing his luggage. Before leaving, leaving यानी कि छोड़ना, तो यहाँ पर इसका मीनिंग है बिफोर लीविंग छोड़ने से पहले। ही स्पेंट उसने बिताया या फिर स्पेंट एक नॉर्मल इसका मीनिंग होता है खर्च करना, खर्च किया, तो यहाँ पर इसका मीनिंग है बिताया। क्वाइट सम टाइम तो इसका मीनिंग है काफ़ी समय। क्वाइट सम टाइम का मीनिंग होता है काफ़ी समय। प्रिपेयरिंग तैयारी में, हिज लगेज अपने सामान की। बिफोर लीविंग छोड़ने से पहले उसने काफ़ी समय अपने सामान को इकट्ठा करने की यानी कि उसे तैयार करने में लगाया। Thereafter he loaded all he wanted to take with him on the back of the camel. Thereafter और फिर ही लोडेड उसने बांध दिया या फिर कह देंगे चढ़ा दिया। तो लोडेड का यहाँ मीनिंग है चढ़ा दिया।
ऑल ही वांटेड वह सब, ऑल यानी कि वह सब, ही वांटेड जो वह चाहता था, टू टेक ले जाना, विद हिम अपने साथ, कहाँ पर, on the back of the camel ऊँट की पीठ पर। और फिर उसने क्या किया, ऊँट की पीठ पर वह सब सामान चढ़ा दिया जो कि वह अपने साथ ले जाना चाहता था। When the preparations for the journey were over, when जब, प्रिपरेशंस, प्रिपरेशंस मीन्स होता है तैयारियां, फॉर द जर्नी यात्रा के लिए, जब यात्रा की तैयारियां वर ओवर कंप्लीट हो गई यानी कि ख़त्म हो गई, पूरी हो गई, ही आस्क्ड द camel, तो उसने ऊँट से पूछा, whether he would prefer going up hill और डाउन हिल, कि क्या वह जो है वो कौन सा रास्ता चुनना पसंद करेगा, कि वो जो है ऊपर की तरफ अप हिल यानी कि ऊपर की तरफ जाना पसंद करेगा या फिर डाउन हिल ढलान की तरफ। The camel listen to him carefully, the camel ऊँट ने लिसन सुना, टू हिम उसे, केयरफुली बहुत ही ध्यान से, और ऊँट ने उसे बहुत ही ध्यान से सुना जब उसने कहा कि तुम जो है कौन से रास्ते से जाना पसंद करोगे, अप हिल या फिर डाउन हिल। तो उसने क्या किया, उसकी बात को बहुत ध्यान से सुना and calculated the weight put on him, और उसने क्या ध्यान दिया कि उसके ऊपर जो है उसने सामान रखा है अपना, तो उसने जो है उसके ऊपर रखे गए वेट यानी कि जो बोझ था, वजन था, उसकी गणना की, उसे देखा कि इसका कितना बोझा है। तो कैलकुलेटेड यानी कि गणना करना, गिनना, तो यहाँ पर इसका मीनिंग है गणना की, the weight put on him, उस पर रखे हुए वेट की। आफ्टर अ वाइल, और कुछ क्षण बाद, the camel asked his master, उस ऊँट ने अपने मास्टर, अपने मालिक से पूछा, sir is there a third option of undertaking a journey straight across the plain, कि सर, कि सर क्या कोई थर्ड ऑप्शन, तीसरा विकल्प है, यानी कि तीसरा कोई रास्ता है, ऑफ अंडरटेकिंग अ जर्नी, इस यात्रा को ले जाने का, यानी कि यात्रा करने का क्या कोई तीसरा विकल्प है, और किस तरीके से, स्ट्रेट अक्रॉस द प्लेन, जो कि बिल्कुल सीधा मैदानी रास्ता हो, कि श्रीमान क्या कोई मैदानी रास्ते से यानी कि सीधे मैदानी रास्ते से इस यात्रा को पूरा करने का कोई तीसरा विकल्प है। इफ़ इट इज़ पॉसिबल, अब वो फिर कहता है कि यदि यह पॉसिबल है यानी कि संभव है, then I will be happy to take that route. तो वो कहता है कि देन तब आई विल बी हैप्पी मुझे खुशी होगी, टू टेक ले जाने में, दैट रूट यानी कि यदि कोई तीसरा रास्ता जो कि प्लेन से हो यानी कि मैदानी रास्ता हो तो मुझे उस रास्ते से जाने में खुशी होगी।
Given the weight of the luggage I am carrying, I think the easiest route should be preferred. अब वो कहता है कि given the weight of the luggage, कि ये जो सामान है जो कि मुझे दिया गया है, जिसे मैं ले जा रहा हूँ, कि मुझे दिए गए सामान के जो बोझ है जिसे मैं ले जा रहा हूँ, I think मुझे लगता है कि जो ईजीएस्ट जो सबसे आसान रूट है, जो सबसे आसान रास्ता है, शुड बी प्रीफर्ड, तो मुझे जो है उसे प्राथमिकता देनी चाहिए, यानी कि उसे ही चुनना चाहिए। तो प्रीफर्ड का मीनिंग होता है प्राथमिकता, प्राथमिकता देनी चाहिए कि ये जो मुझे वजन दिया गया है जिसे मैं ले जा रहा हूँ, मुझे लगता है कि सबसे आसान रास्ता जो है मुझे उसे प्राथमिकता देनी चाहिए। So the moral of this story is a genius knows his limitations. तो इस स्टोरी का मॉरल है कि एक जीनियस व्यक्ति यानी कि जो एक प्रतिभाशाली व्यक्ति होता है वो अपनी सीमाएं जानता है। जैसे कि जो camel था उसे पता था कि मुझे जो है किस रास्ते को प्राथमिकता देनी चाहिए, किस रास्ते को प्रेफर करना चाहिए। I hope आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। आपने इससे जो है कुछ इसमें नए वर्ड्स दिए गए हैं उन्हें सीखा होगा। तो आपको ये स्टोरी कैसी लगी आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपके पास कोई और अन्य स्टोरी है जो कि आप रीड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो आप उसका नाम लिखकर भी हमें स्टोरी भेज सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। For more such interesting stories please subscribe our channel and press the bell icon for the latest notifications. Thank you.